अगर आपने नीट दॉए चौविस का एक énergieाम दिया है, तो आपके लिए बहुत बड़ी खबर है। पिछले तीन महिनों से आपको पता है कितनी चीज़े हुए, रे नीट होगा, रे नीट नहीं होगा, पेपर लीऀँ हुआ है, पेपर लीइँ हुआ है, मास लेबल पे ली अब counseling शुरू हो जाएगी और आपका जो admission का process हो चलेगा लेकिन अभी भी लग रहा है आपके जिंदगी का दुख खतम होने वाला नहीं है जिस दिन Supreme Court ने फैसला दिया था उस दिन एक और बहुत कहीं थी कि अगर किसी को अभी भी दिक्कत है तो वो अपने lower high court के अंदर या physics के अंदर ये question, botany के अंदर ये question ऐसा है जो कि out up syllabus है नीट के syllabus में नहीं है आप इस question को हटाया जाना चाहिए और उसकी जिगए फिश्ट्रा marks मिलने चाहिए तो क्या फिर से री नीट का जो आपका नीट का result आया है तीन बारा लेड़ी publish हो चुका है तो क्या फिर से चौत आप syllabus है, move to the Bombay High Court है अब जब इस claim को किया गया तो Bombay High Court के जो justice थे उन्होंने एक final का गठन कर दिया, एक committee बना दी और एक committee क्या है कि expert की committee है जैसे है Supreme Court ने बनाया था कि दिलही के जो IIT दिलही है वहाँ के professor physics के question को अनलाइट करेंगे और बताएंगे कि ये सही है कि नहीं स ने Bombay के top college के HOD को hire किया है और कहा कि आप बताएंगे question स्लेवस में है कि नहीं है, बाटनी के question को बताएंगे स्लेवस में है कि नहीं है, तो इसको इहां पर पूरी ख़वर ये है, a neat aspirant इना को took the claim out of to out of syllabus question to be Bombay High Court the court से took commitment from the college to investigate ही जै क्लेम किसको जो claim किया गया student group की तरफ से उसको यहां पर बताना है कि ये out of syllabus है कि नहीं है, the matter will be reviewed further on the August 9, जो matter को सुना जाएगा आज है, 8 तारी को फिर से अपनी report publish करेंगे, कि सही है कि नहीं है, और 9 तारी को इसके उपर फिर से हेरी होनी है, तो क्या फिर से result publish होगा, तो अगर बात करूं result publish होने की, तो मुझे न जो कि out of syllabus है, वो question था radioactive वाला एक आपको पता है कि आया हुआ था, तो उसको कहा गया है कि ये आपका out of syllabus है, तो दिलही high code ने उसे petition को dismiss कर दिया है, खारिज कर दिया है, इन कहके कि अगर question expert के द्वारा बनाय गया तो उनको पता है कि ये syllabus में है कि नहीं है, तो इस चीत को त सारे ऐसे बच्चे हैं जो कि सोच रहे हैं कि high code के अंदर जाएंगे और फिर से re-neet होगा या फिर से result publish होगा है, तो जहां तक मेरा रे-neet का chance तो खतम हो गया पूरी तरिकेस क्योंकि Supreme Court ने completely cancel कर दिया है, result publish होने की बात है, तो result भी publish होने का भी आप कोई chance नहीं, ऐसा क्य अगर कांसलिंग का सेडूल आ चुका है, सब कुछ आ चुका है, तो अब फिर से result publish होने का कोई chance नहीं है, अगर अपडेट की बात कहें, तो आपको अपडेट है, देखते रहाना चाहिए, कि आपके चारो तरफ आखिर आपके ग्याम से related हो क्या रहा है, बाकि अगर आप 2025 की तो आप तैयारी करते रहें, उसके लिए best आप लाख, और अगर आप नीट 24 की कांसलिंग में participate करना चाते हैं, तो आप हमारे नंबर पे कांसलिंग सपोर्ट है, 9555-06-08-34 पे message कर सकते हैं, यहां पी आपको कांसलिंग से related complete support मिलने वाला है, मिलते हैं नेक्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ तक तक के लिए थैंक्यू